हेलो फ्रेंड्स स्वागत है आपका CP Smart Classes में दोस्तों मैं जंदर प्रकास आप सभी के लिए लाया हूँ एक नया वीडियो आप देखिए इसमें दोस्तों आपको मालूम है SSC CHSL 2018 की वेकेंसी आ चुकी है अब वेकेंसी आ गई है आपने फांवी कब भर दिया है एप्लाइ भ घुके हैं उनको उनके भी माइड में एक कोशन है कोशन मार्क उनकी दिमाग में बना हुआ है सभी की दिमाग में भना हुआ है को इसवी इस एकजाम को क्रेक कैसे करना है strategy क्या होनी चाहिए planning क्या होनी चाहिए यह सब हम बताएंगे दोस्तों क्योंकि यह वीडियो मैंने बनाया है इसलिए क्योंकि जो भी छात्र हमारे youtube channel cp smart classes से facebook channel से और whatsapp group से जुड़े हुए हैं वो मुझसे बार-बार पूंच रहे हैं कि sir क्या strategy अपनेने चाहिए क्या planning करने चाहिए इसलिए मैंने यह वीडियो बनाया है जिससे कि सभी को पता चल सके तो दोस्तों strategy और planning हम दोनों पर चर्चा करेंगे इस वीडियो में आईए हम शुरू करते हैं आगे आगे बढ़ते हैं सबसे पहले देख लेते हैं scheme of examination क्या है क्या क्या सक्राइब मैं आता है जल्ती सदेख लेते हैं इंगलीस लेंग्वे जाती है 25 कोशेंस आते हैं इसमें general intelligence आता है यानि कि रिजिनिंग जो 25 कोशेंस आता है quantity of aptitude आता है जिसमें method questions होते हैं 25 questions और general awareness यानि कि जी के 25 questions होते हैं सभी questions दो-दो number के होते हैं ये 50-50 number के sections होते हैं और 200 number का ये paper होता है 60 minute में आपको ये paper साल्व करना है केवल 60 minute आपको एक घंटे का time मिलेगा online exam है और इसी एक घंटे में आपको ये 100 questions करने हैं 100 questions और 60 minute तो इसके लिए हम strategy अपनी बनाए है और planning भी हम लोग करेंगे वो देखते हैं ये strategy देखिए हमारी strategy में पहला point जो हमारा है concentrate on journal awareness जर्नल एवरेनेस पर आपको concentrate करना है और इसका और भी पार्ट दूसा भी है concentrate on English language English language पर आपको concentrate करना है अब आपको जर्नल एवरेनेस पर करना है यह क्यों करना है कैसे करना मैं आपको बता रहा हूँ इसके लिए हम अपनी backslide में जाएंगे देखिए जहां तक मेरा मना है दोस्तों जर्नल एवरेनेस को छोड़कर बाकि यह जो तीन सेक्सर हैं इसमें दिये गहें जर्नल इंग्लिस जर्नल इंटिलिजेंस एंड क्वांटिटी अप्टिट्यूट इसमें लगभग सभी के स् लोग उसके हिसाब से ही करते हैं तो जो भी सीरेस कंडिडिट है वह लगबग उतने कोशन कर ले जाए गया उसको आसपास कर ले जाएगा जितना यह कि दूसरा कंडिट करेगा और इसी तरह जन्रल इंट्रिजेंस का भी हो जाएगा अब जिए जन्रल एवरेनेस है जन्रल सागर है उसमें कितना पारी निकाला गया है किसी को नहीं मालूँ है कौन से कोशन जन्रल एवरेनेस में आएंगे कौन से नहीं आएंगे बहुत बड़ा से इसका तो दोस्तों 25 कोशन जो आएंगे इसमें से जो है आन एवरेज लोग 12-13-14 इस से ज्यादा नहीं कर पाते है किसी भी एकजाम में इसलिए दोस्तों मैं बोल नहीं हूँ इसको कि आप कंसेंट्रेट करिए अगर आप सीरियस कंडिडेट है आपके यह तीनों सक्षन अच्छे हैं तो आप इस पर कंसेंट्रेट करिए जैनल एवरेनेस पर थोड़ा ध्यान दिजिए इसकी पढ़ाई अ में मैं अँपको अपको जिसका नहीं है सब्सक्राइए आप जिसका इंग्लिजिस लेंग्वेज सही नहीं है यह उनकी च्हात्रों के लिए जिन है कि English language मेरी सही नहीं है तो वह general awareness पर concentrate उनको नहीं करना है उनको concentrate करना है अपने English language पे क्योंकि जैनल awareness पर 12 तेरा चौदा तो सभी score कर रहे हैं English language में वह पीछे रही जाएंगे वह अगर सभी score नहीं करेंगे तो पीछे रहा जाएंगे वहाँ पर उसके 12 तेरा तो भी की शूर कर लेंगे तो सब के साथ रहेंगे इसलिए उनको पूरा concentration अपना English language पे देना है English language पे concentration देंगे तो English language सबके सबस्थ साथ आ जाएंगे English language में बच्चे यहां पर 20-21-22 तक score करते हैं इतना कर लेते हैं 24 तक चले आते हैं तो जब इसको सबके लेवल में आ जाएंगे तो general awareness पर सबके लेवल पर लेड़ी है वह तो इसलिए उनको English language पर concentrate करना है यह सेकंड लाइन है उन छात्रों की जिनकी इंग्लिस कमजोर है सब्सक्राइब करना है अब यह थोगी general awareness और इंग्लिस की बारे बात में सेकंड पॉइंट मैं करता हूं कि रिवीजन का आप अपना एक time fix कर लिए अगर आप दो घंडे पढ़ाई कर रहे हैं तो उसमें आधा गंट आप रिवीजन के लिए रखिए कल जो आपने पढ़ा परसों आपने पढ़ा उसको आपको याद रहे हैं क्योंकि अगर आपने कल वाला रिवीजन नहीं किया तो आज आप उसको भूल सकते हैं इसलिए डेली रिवीजन बहुत जरूरी है आप जितने भी घंटे बढ़ाई कर रहे हैं उसका वन बाई फोर्थ आप डेली रिवीजन पर दें यह आपकी इस्ट्रेटीजी होनी चाहिए तो दोस्तों तीन इस्ट्रेटीजिया आप मैंने बता दी आपको इसके बात इसके वाथ है यूरूप डिसकुसन आपको अपने साथ के अपने दोस्तों से अपने सहयोगीयों जो भी इस परिच्छा को दे रहे हैं उनके उनसे इस बारे में discussion करते रहना है discussion करने से information का जो है एक्सचेंज होता है knowledge sharing होती है और यह knowledge sharing बहुत जरूरी होती इस इसलिए आप इसको करते रहे हैं last yearCuations papers आप लगाए सभी के लिए यह आप Last year के questions paper आप लगाएं इसमें का लाश्ट यह से क्वेशिंग प्लानिंग करते यह दूस्तरों कैसे प्लान करेंगे वहोती बात होगी जो सक्मेशिंगें हैं बना लिए कि कैसे करना अब प्लानिंग देखते हैं प्लानिंग के लिए लिए देली भी होती है देश और राष्टी जो भी घट रही है वह हमारे माइंड में आ जाती है क्योंकि उसके में हमको कुछ नकुछ उसका बैक लिंक भी मिल जाता है जैसे कि आप देख लेजिए जिन गुजिरात में चुना हो रहे हैं नेपाल में इलक्षन हो रहा है और गाजा पट्टी पर भी कुछ अभी वहां पर हुआ है तो यह सारी चीज़ जो है आप डेली नीज़ पर जब न तक आपको पढ़ना क्योंकि मार्च विंपेपर है तो पंदरा फर्वरी के बात का तो नहीं पूछेगा वह और सितंबर के पीछे भी नहीं पूछेगा तो करेंट अफेर्स आपको जो पढ़ना है सितंबर 2017 से लेके फरवरी 2015 2017 तक पढ़ना स्वारी ग्रत लिगे यहाप गतना चक्र आपको पढ़ना है आप उसको फालू किजीए वह जरूरी है और लूशेट बाकी जो बजता है जो रिगुलार है जैसे कि आपका हिस्टी हो गए जगुर्फी हो गया और पॉलिटी हो गया इन सब के लिए लूशेंट ही जरूरी है अपको क्योवल आप सारे पढ़ने पढ़ते हैं जो भी आपको बॉक्स में लिखावा मिल जाए उसको तो आप याद कर लिए क्योंकि बॉक्स में बहुत ही इंपर्टेंट है वह उन्होंने रेट से हैलाइट कर दिया उसको भी आप पढ़ लेजिए कि साइन्स आपको डेली साइन्स यूज में जो होती है कौन रिसे कंवते हैं कु से मितामा कि कपर रोग होता है यह चीजा का है और दाए बाय और और आपको आपो ओधिया रही है कर देली िजुद यूज में जो भी आती है वही छी साइन्स में आती हैं आप उसको देखिया और क्यों होता कैसे इसके बारे में आप मनन की जीए और इससे यह तैयारी हो जाएगी तो जर्णल एवेरेंडेस तो दोस्तों हो गया आपके लिए प्लानिंग करने चाहिआ हैं सब्सक्राइब है तक हम बात करें लेकिन भुत ऊधी होती यह जो चमड़े हैं ध्युक्तों उनुक्त पूछते रहते हैं अक् chia रह Hm तो उनके लिए मेरा सजेशन से सबसे पहले वह इसमें दो-तीन जो फिक्स चीज़ा आती है उसकी तयारी करें जैसे कि एक हो गया एंटो निम्स की तहरी करें सिनो निम्स की तहरी करें वन वड्स अप्रीटूस में अपने चैनल पर वीडियो भी बनाया हुआ है और अन्टोनिम्स की वारे में वीडियो मनाँगा इसकी वीडियो को अगर वह फालो करेंगा तो सहीर आएगा और इसको करें यह तीन चार जो इस टिप्स हैं यह सबसे अच्छे हैं और इसकी लिए एक बुक आती है जिसमें प्रेक्टिस दिये हुए है उसको करेंगे तो इनका इनको काफी अच्छा इंप्रूमेंट होगा और यह एंदर काफी अधिक इंप्रूमेंट आएगा उन बच्चों के लिए जो इंगली से बहुत कमजोर है को आगे देखते हैं दोस्तों जनरल इंटेलिजंव तो में क्या करना लास्ट से पर्इक्टिस पर्व करने है लास्ट से प्रेक्टिस प्रश जो है वह को करने है और एक टुजड नंबर कि एक तो जड़ के नंबर आपको यादद करने जिससे कि एक ट्रिक हमारे पास है यह पांच हो गया फिफ्थ हो गया जे टेन हो गया ओ फिप्टीन हो गया टी हो गया 20 और वाई हो गया 25 जब आप ई जोती याद रखेंगे तो आपको महाँ पे एक्जाम में आसानी होगी टी जैसे ही आएगा टी के बाद वाद वाला जो होगा वह 21 नमबर होगा पूरे नमबर आपको याद नहीं करने पड़ेंगे यहनिकि शॉटकट का भी शॉट से का पोजिट एक्स है आप इनको बिल्कुल रट लेजिए इन दोनों चीज़ों को यह दोनों चीज़ आपको रटी रहेंगी तो आप बहुत जल्दिन दिवहां पर कोशिंस कर पाएंगे यह टाइम आपको बहुत ही कम है एक ट्रेंगल काउंटिंग का भी वीडियो होता इनको इनकी वीडियो अप्लोड करूंगा और वो वीडियो आपको मिल जाएंगे वेडियो आप देख लेंगे तो यह आप इनको कर सकते हैं दोस्तों आप आराम joint कर सकते हैं सबक्किंद जरूरिये एक से लेके 30 तक वन से लेके 30 तक आपको किसका स्क्वाइर कितना होता आपको बिल्कुल रटा होना चाहिए 10 के स्क्वाइर होगा यह आपको बिल्कुल रटा होना चाहिए वन से लेके 30 तक आप बना लेजिए लिस्ट और उनके स्क्वाइर आप इनको रट लेजिए विल्क है तीसरा जो है मेरी प्लानिक है उसमें आप बहुत सारी कोशिंस यसे हैं जिसमें कि आप फर्मुले से करेंगे तो तो टो आप जिस कोशिंस में देखें कि यह ज़दा लगता है और उसको बंद फर्मुला करें करिए और फोर्थ है है मारा reverse engineering reverse engineering में क्या होता है कि जो भी conditions फर्मुले मेरे जो भी conditions कोईसें में मांगी गई है उन questions में आप अपने answer को रख दिए जिस answer से सारी conditions पुरी हो वह answer आपका हो गया वालीजे ABCD आपसे को option दिया गया है और और एंसर विफ पच्चीस है ह् दस बीस पच्चीस थीस यह लिखाना चाहिए को एक होगा तो आप न मेताइक नल तो आपने पच्चिस रख दिया उस्में तो यह नहीं ब्रेंद खार हैं तो आपको लेगा सब्सक्राइब करना होता है इसके बाद दोस्तों हम लोगों ने जो हमारा चैनल है जो हमारी टीम है हम लोग इस परिच्छा की प्रप्रेसंस के लिए बहुत कुछ कर रहे हैं फेस्बुक पर हमारा एक यह फेस्बुक का गुरूप है जिसको स्पार्ट क्लासे इसका यह लिंक दिया हुआ मैंने यहां पर आप इसको जॉइन कर सकते हैं यहां पर भी आपको गैडलाइन्स मिलेंग इसके लिए यूटूब पर हमारा चैनल है तो आप इसको अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप इसको सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकाल जरूर दबा दीजिएगा जिससे कि आपको नया नोटिफिकेशन मिलते ही आपको वीडियो मिल जाए और तीसरा जो हमारा मीडियम है वह है जोड़ रहे हैं इस गुरूप में हम आनलाइन टेस्ट करवाते हैं आडियो और वीडियो लेक्षर देते हैं इसमें डेली क्विज होती है अगर आप भी इस गुरूप से जोड़ना चाहें तो आप इस गुरूप से भी जोड़ सकते हैं तो दोस्तों यह थी हमारी सिंग मैं वीडियो और दोस्तों अगले वीडियो के साथ हम बहुत जल्दी फिर आपके साथ मिलेंगे से धन्यवाद दोस्तों